हेलो प्यारे बच्चों, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब होंगे मस्त तंदुरुस्त। तो मैं कुंदन कुमार शर्मा बेटा आपका फिर से स्वागत करता हूं विद्यार्थियों magnet brains हिंदी माध्यम चैनल में। तो विद्यार्थियों, आज की पीछे स्लाइड देख के आप समझ गए होंगे कि कक्षा बारहवीं के गणित में हम आज सांतत्य एवं अवकलनीयता पढ़ने वाले हैं और उसमें टॉपिक बड़ा शानदार है बेटा। आज ये टॉपिक है द्वितीय कोटि का अवकलज। अब ध्यान दीजिएगा, ये जो द्वितीय कोटि होती है ये क्या होती है? क्या ये भाई साहब, क्या ये सेकंड हैंड होता है या ये सेकंड क्वालिटी का डिफरेंशिएशन होता है? नहीं, ये होता है सेकंड ऑर्डर। अब ऑर्डर का शब्द आपको बता देता हूं कि जितनी बार सवाल को डिफरेंशिएट करेंगे उतनी बार उसका ऑर्डर बढ़ता जाएगा। जैसे एक सवाल को ऐसे ही छोड़ दिया, हमने डिफरेंशिएशन नहीं किया, तो वो कहलाएगा जीरो ऑर्डर डिफरेंशिएशन। लेकिन अगर उसका हमने एक बार डिफरेंशिएशन कर दिया तो वो कहलाएगा फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशिएशन। अब सुनिएगा, उसका दो बार डिफरेंशिएशन कर दिया, मतलब एक बार सवाल लिया, सवाल का एक डिफरेंशिएशन हो गया, अब इस डिफरेंशिएशन का एक बार और डिफरेंशिएशन कर दिया तो ये हो जाएगा बेटा सेकंड ऑर्डर differentiation. अब उसी डिफरेंशिएशन का यानी सेकंड ऑर्डर वाले का एक बार और डिफरेंशिएट कर दिया, मतलब तीन बार डिफरेंशिएशन होगा तो थर्ड ऑर्डर differentiation, यानी द्वितीय कोटि अवकलज के बाद तृतीय कोटि अवकलज। तो अब ध्यान दीजिएगा, ऐसे ही आप जितनी बार सवाल को डिफरेंशिएट करेंगे तो वो उसका कहलाएगा कितना, तो उतना वा अवकलज, उतना कोटि का अवकलज। जैसे दो बार द्वितीय कोटि, तीन बार तृतीय कोटि अवकलज, चार बार चतुर्थ कोटि अवकलज, पांच बार पंचकोटि अवकलज, यानी कि फिफ्थ ऑर्डर डेरिवेटिव। अब ध्यान दीजिएगा, अब हम चलते हैं आगे। अब ज्यादा इसमें मैथ्स में बात करने का नहीं रहता, तो मैथ्स में ज्यादा इंपॉर्टेंट है सवाल की बातें करना और एक आध बात थ्योरी थ्योरी खेलना। आइए इधर नहीं, पहले मैं इधर जो मैं बता रहा हूं उसकी तरफ चलेंगे। अब आगे, जैसे y बराबर मेरे पास एक सवाल है एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स, समझ में आया कितना, एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स, ओके। आप चाहो तो प्लस का तीन भी लिख लो, कोई बात नहीं। अब आगे d y by d x, अब ये कितना हो जाएगा आप बताओ, तो x two x square x square का टू एक्स बेटा, फाइव एक्स का फाइव और इसका कितना जीरो। अब जीरो लिखने की जरूरत है नहीं, तो बाई इसको बोलेंगे शून्य कोटि अवकलज, क्योंकि डिफरेंशिएशन ही नहीं हुआ है, तो ये हो गया शून्य कोटि, शून्य कोटि अवकलज। ये एक बार डिफरेंशिएट हुआ है तो प्रथम कोटि अवकलज, प्रथम कोटि अवकलज। अब सुनिएगा, इस डिफरेंशिएशन का एक बार और डिफरेंशिएशन कर दिया जाए, ये जो dy by D x है ना, इसका एक बार और differentiation कर दिया जाए। इसका मतलब टू एक्स प्लस पांच का एक बार differentiation कर देता हूं तो दो इंटू वन प्लस का शून्य मतलब दो आएगा। ध्यान दीजिएगा, तो ये कितना हो जाएगा बेटा, द्वितीय कोटि अवकलज, है ना, तो द्वितीय कोटि अवकलज। अब अगर आपकी इच्छा है एक बार और डिफरेंशिएट कर दो तो तृतीय कोटि हो जाएगा, यानी कि जितनी बार डिफरेंशिएट कर देंगे उतना कोटि। अच्छा, इसको अंग्रेजी में बोलते हैं ऑर्डर। अब ध्यान दीजिएगा, तो इसको प्यार से बोलते हैं, देखो d into d, d square, d x into d x, d x का होल स्क्वायर, लेकिन ऐसा मत बोल देना ऐसा, और किसका बेटा, बाई का, तो डबल डिफरेंशिएशन भी बोल सकते हैं इसको, डबल डिफरेंशिएशन मतलब दो बार डिफरेंशिएशन, द्वितीय कोटि अवकलज। अब ध्यान दीजिए, यानी ये डिफरेंशिएशन है किसका, पहले किसी डिफरेंशिएशन हो चुके सवाल का। अब ध्यान दीजिए, तृतीय कोटि मतलब डिफरेंशिएशन कर दीजिए किसका, d square y upon d x square का। तो ध्यान दीजिए, इसका मतलब डिफरेंशिएशन किस चीज का, दो का, यानी जीरो। तो भाई साहब ये जो d cube upon d x का होल क्यूब बचा, ये क्या हो गया, ये शून्य हो गया। तो इसको बोलते हैं तृतीय कोटि अवकलज। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जल्दी से इस सवाल को आप नोट कर लो, लेकिन अभी नोट मत करो, आप सिर्फ समझो। अब इसी चीज की थ्योरी हमने कैसे लिखा है, तो देखो, अगर कोई सवाल x के टर्म्स में है तो उसका डिफरेंशिएशन भी x के टर्म्स में होता है, है कि नहीं। अब कोई फंक्शन यानी कोई फलन अगर x के टर्म्स में था तो उसका डिफरेंशिएशन भी कितना x के टर्म्स में था। अब उस डिफरेंशिएशन का एक बार और डिफरेंशिएशन यानी इस अवकलन का एक बार और अवकलन क्या कहलाता है, द्वितीय कोटि अवकलन। द्वितीय कोटि अवकलन का एक बार और डिफरेंशिएशन करते तृतीय कोटि अवकलन। बड़ा सिंपल सा चीज है। इसी चीज को हमने थ्योरी में नोट्स बना के लिखा है, तो कृपया जरा ध्यान दीजिए क्या लिखा है। यदि बाई एक्स का कोई फलन है, यानी कि ये बाई एक्स का कोई सवाल है हमारे पास, तो क्या बात है, तो देखिए बेटा, तो x के सापेक्ष y का जो अवकल गुणांक यानी कि dy by D x होगा वो भी x का फलन ही होगा। बिल्कुल सही बात है। हाँ, y बराबर कोई x का सवाल है तो उसका जो डिफरेंशिएशन होगा भाई वो भी तो कोई x का ही सवाल बचेगा ना, तो बिल्कुल सही बात है। लेकिन नोट से लिखना पड़ता है, बहुत जरूरी है, आप भी पॉइंट में लिखिएगा। और <coughs> सामान्यतः इसका भी अवकलन किया जा सकता है, और अगर इस सवाल का डिफरेंशिएशन हो रहा है तो नॉर्मली इस सवाल का फिर से डिफरेंशिएशन किया जा सकता है। टू एक्स प्लस पांच का डिफरेंशिएशन कर सकते हैं, हाँ बिल्कुल कर सकते, अवकलन है उसका। अब आगे तो यही हमने लिखा, सामान्यतः अब जो dy by D x हुआ उसका भी अवकलन किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है। अब सुनिएगा सबसे इंपॉर्टेंट बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यही पे आती है। क्या आती है? X के सापेक्ष dy by D x का अवकल गुणांक यानी डिफरेंशियल कोफिशिएंट को फलन का द्वितीय अवकल गुणांक फलन का, अब देखो dy by D x के डिफरेंशिएशन को, यानी कि अभी जो क्या आ चुका है dy by D x, उसका अवकल गुणांक मतलब उसका फिर से डिफरेंशिएशन को फलन का क्या कहेंगे, द्वितीय अवकल गुणांक कहेंगे, या सेकंड ऑर्डर या सेकंड डिफरेंशियल कोफिशिएंट कहेंगे, या सेकंड ऑर्डर differentiation कहेंगे, अथवा द्वितीय कोटि का अवकलज, ये सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव कहते हैं। याद हो गया, समझ गया। अब आगे देखिए इसको हम क्या क्या बना सकते हैं। तो देखो देखो y एक हो गया सवाल, अब उससे एक लेवल y dash मतलब dy by D x, एक बार डिफरेंशिएशन। अब अगर y double dash कर दूं तो मतलब दो बार डिफरेंशिएशन, <clears throat> समझे। y triple dash कर दिया जाए मतलब कितना, d cube upon d x cube. तो ये बड़ा सिंपल सा चीज है। देखो यहां पावर वन है तो फर्स्ट वन, टू है तो उसको डबल डैश ट्रिपल डैश ऐसे, तो इसको डबल डैश से भी बताया जा सकता है, या बहुत सारे लोग इसको y, y one, y two, y three, y four, y ऐसा से भी दर्शाते हैं। अच्छा, कुछ लोग ये y square समझ जाते हैं, तो इसकी जगह आप ऐसा भी लिख सकते हैं या वाई टू। लोग ऐसा वाला वाई टू भी कहीं कहीं यूज करते हैं। अच्छा, ये किताब के ऊपर भी डिपेंड करता है, किताब अपनी लैंग्वेज में क्या लिखना चाहता है या कोई विद्यार्थी टीचर को कैसा बताना चाहता है। तो बाई स्क्वायर के टर्म्स भी लिख सकते हैं, या इसको d square y, d square y मतलब डबल डिफरेंशिएशन ऑफ वाई, ऐसा भी लिखा जा सकता है। फिर सबसे स्टैंडर्ड जो यूज करते हैं वो यही वाला और ये वाला होता है, double differentiation of y upon d x square या d square y upon d x square, जो कि डबल डिफरेंशिएशन ऑफ वाई कहलाता है, यानी second order derivative of any function कहलाता है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अभी हम इसका, इसका और इसका भी यूज करेंगे। मैं तो इन दोनों का नॉर्मली यूज नहीं करता, क्योंकि ये बाई स्क्वायर जैसा कभी कभी सवाल में फिट हो जाता है कि अरे सर ये तो बाई स्क्वायर दिख रहा है, तो वहां पे बहुत बार मिस्टेक्स टाइप की दिक्कतें आती है। तो मैं कोशिश करता हूं कि इन दोनों को ना लिया जाए, इन दोनों को नहीं लिया जाए। और मैं लेकिन किताब वाले लेते हैं बहुत जगह, लेकिन आपके सवाल में अगर आ गया और आप कंफ्यूज हो गए तो दिक्कत हो जाएगी, तो इसलिए मैंने बता दिया आपको कि सर इसको ऐसा भी लिया जा सकता है। मैं नाइंटी परसेंट यूज करूंगा y two, y double dash और कितना डबल डिफरेंशिएशन ऑफ वाई। तो आप आप जल्दी से जरा इसको चेक कर लो, नोट्स बना लो बेटा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, किताब में किस तरीके से सवाल दिया गया है ये आपको पता होना बड़ा जरूरी है। तो अगर आपने नोट कर लिया है तो हम चलते हैं आगे। पहला सवाल हम ले लेते हैं, झंझट ही खत्म। तो जल्दी से इस सवाल को चेक कर लीजिए।
अगर आपने सवाल को चेक कर लिया है तब बेटा मैं आपको बताना चाहता हूं y बराबर साइन ए एक्स है। उन्होंने पूछा है डबल डिफरेंशिएशन। अब आप, मैं एक बात बताता हूं, सुनो, आपको चाहिए क्या, d square by of d x square. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है differentiation of d y by d x. तो सवाल बहुत टफ थोड़ी ना है, d upon D x मतलब differentiation of this, but d y by d x भी तो होना चाहिए ना आपके पास। किधर है d y by d x? नहीं है ना। मैं बताता हूं, y बराबर ऐसा है तो दूसरा y का dy upon D x बराबर d upon d x of sine a x. Sine a x का डिफरेंशिएशन तो बेटा cos a x into a x का डिफरेंशिएशन, ए एक्स का फिर से डिफरेंशिएशन। अब आगे cos a x, a x का डिफरेंशिएशन कितना, a बाहर, x का differentiation one, a into one a, a का बाहर, ठीक है। तो dy upon d x बराबर a into cos x. तो बहुत ज्यादा इजी तो नहीं है, लेकिन ये शुरुआत है। अब ये कितनी बार आप कर चुके हैं, तो ऐसा बोलना कि सर क्या ये टफ है, अरे क्या टफ है, dy by D x निकालने में क्या टफ है भाई। हाँ, डबल डिफरेंशिएशन नया है आपके लिए तो थोड़ी दिक्कत हो सकती है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं होगी, मैं हूं ना। अभी देखो, अरे अभी के अभी ये सवाल हमने कलर उठाया, dy by D x की value a into cos x, अभी पुट कर देता हूं मैं a into cos a x. सुनो, एक कांस्टेंट बाहर, डिफरेंशिएशन हो जाएगा बेटा कितना, cos ए एक्स का। अब आइएगा, a बाहर, cos ए एक्स का differentiation minus sine a x, minus sine a x और डिफरेंशिएशन ऑफ ए एक्स। देखिए क्या हो जाएगा, माइनस का ए साइन एक्स, माइनस का ए साइन एक्स। अब आगे ए एक्स का डिफरेंशिएशन, भाई साहब एक कांस्टेंट है फिर से बाहर, एक कांस्टेंट है फिर से बाहर, और x का डिफरेंशिएशन वन। तो मैं चाहता हूं कि ये जो हमारा dy by D x है, d square y upon d x square है, यानी कि d square y upon d x square, यानी y double dash भी इसको प्यार से बोल सकते हैं। वो क्या बन जाएगा, a into A minus का ए स्क्वायर और आगे कितना साइन ए एक्स। इसने पूछा था डबल डिफरेंशिएशन, ये लीजिए भाई साहब, स्टेप से आपको ध्यान होना चाहिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों। बाई बराबर सवाल पहले लिख लो, सिंगल डिफरेंशिएशन सारे बच्चे को बनता है, सारे के सारे बच्चे इसको अब तो जानते हैं अवकलन। अरे भाई साहब ग्यारहवीं से करते करते अभी इतने सारे सीरीज कर चुके, अब तक नहीं बनेगा क्या? अब आपको नई चीज जो आपको लगता था कि बनेगी कि नहीं बनेगी, हम बता रहे हैं ना, डबल डिफरेंशिएशन मतलब differentiation of d y by d x, मतलब differentiation of d y by d x. ये लो हमने सवाल कॉपी पेस्ट मार दिया, a cos a x, a constant बाहर, कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन मतलब माइनस साइन एक्स और फिर एक्स का, एक्स का a, a into a, a square, तो minus a square sine a x. अब जल्दी देखो आप, अब आपने अगर देख लिया है तो हम इसको मिटा देते हैं। अब मिटाने के बाद अगला सवाल, अगला प्यारा सवाल दूसरा होना चाहिए। वाह, y बराबर cos ax, तो डबल डिफरेंशिएशन कितना? तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों सुनिए, अब हम अपने मन से करेंगे। आइए, पहला सवाल के बाद इसका बी सवाल है y बराबर cos ax, तो दूसरा इसका स्टेप क्या हो जाएगा, d upon d x of y बराबर d upon d x of cos a x. बिल्कुल सही बात। अब आइए, cos ax का डिफरेंशिएशन माइनस का sin ax और फिर e वाले ax का डिफरेंशिएशन बताइए, माइनस का sin x और ax का डिफरेंशिएशन a। अब आगे ध्यान दीजिए, माइनस का a sin, अब देखिए ax किसके बराबर, dy upon d x. इसको प्यार से आप बाई वन भी लिख सकते हैं या बाई डैश लिख सकते हैं। हो गया। अब तीसरा स्टेप मैं बता रहा हूं ना, तीसरा स्टेप क्या, तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों सुनिएगा, बाई टू मतलब d square y upon d x square, यही बाई टू हमें चाहिए, जो कि या आपको जो अच्छा पसंद है है कि नहीं, या बाई डबल डैश भी लिख सकते हैं इसको, या मैं बाई टू भी लिखता हूं, तो आपको जैसा अच्छा लगे जो पसंद है वैसा लिख सकते हैं। तो मेरी मर्जी, मैंने यहां बाई टू लिखा मैं यहाँ पे, लेकिन अब पेपर में क्या है ना कि जो आप एक बार लिख रहे हो तो वही बार बार लिख लेना, ये नहीं कि यहाँ बाई टू लिखा तो यहाँ बाई डबल डैश। तो आप बताओ क्या लिख दूं, बाई टू लिखूं बाई डबल डैश? अभी किताब में बाई डबल डैश लिखा था है ना, ऐसा बाई डबल डैश। चलो by double dash, by two भी लिख सकते हैं, बाई की पावर टू जैसा आप भी लिख सकते हैं, लेकिन डी स्क्वायर बाई भी लिख सकते हैं, जो आपको इच्छा वैसा। अब आइए, इसका मतलब d upon d x of कितना, d y by d x, बहुत ही बढ़िया। ये बाई डबल डैश भाई साहब, d upon d x of कितना, तो हमारे पास dy by D x की वैल्यू पता है, माइनस का a sine a x, minus का ए साइन ए एक्स। अब कांस्टेंट बताओ, सिंपल डिफरेंशिएशन है, माइनस ए बाहर, साइन एक्स का कॉस ए एक्स और डिफरेंशिएशन ऑफ फिर से ए एक्स, तो ये कितना ए हो जाएगा, माइनस का ए, ये कितना कॉस ए एक्स, अब ए इंटू ए कितना माइनस का a square cos a x, तो ये किसके बराबर, बाई डबल डैश के बराबर। अच्छा ये बाई डबल डैश लिखना बड़ा इजी होता है ना, फटाफट चार बार लिख सकते हैं। अब आइए, चूंकि by two by double dash और बाई टू ऐसा लिख सकते हैं, डी स्क्वायर बाई लिख सकते हैं, सब एक ही बात है, d square y upon d x square बराबर फाइनली क्या उत्तर आ गया, आ गया minus a square cos a x. समझ गए? बहुत इजी सवाल होता है, आप बिल्कुल चिंता मत करिए। तो जल्दी से नोट कर लीजिए इस सवाल को, हम जल्दी चलते बेटा अगले सवाल की तरफ, है कि नहीं। अब आगे देखिएगा विद्यार्थियों, सवाल बहुत शानदार रहा। अब अगला सवाल हमारा जो है y equal to x square into log x है। अब ध्यान से दीजिएगा, अब डबल डिफरेंशिएशन की बात नहीं हो रही, ट्रिपल डिफरेंशिएशन की बात हो रही है। और वो कितना पूछा है भैया, इसका ट्रिपल डिफरेंशिएशन निकालो, और क्या ये टू अपॉन एक्स है। अरे तो चिंता क्यों करते हो, देखो पहले सवाल लेना, पहला डिफरेंशिएशन करना, फिर उसको डिफरेंशिएट कर दोगे तो डबल डिफरेंशिएशन आएगा, उसको फिर से डिफरेंशिएट कर देंगे ट्रिपल डिफरेंशिएशन आ जाएगा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों जल्दी आइए जरा, पहला लाइन y बराबर x square into log x, पहला खत्म। दूसरा d upon d x of y बराबर d upon d x of कितना, एक्स स्क्वायर लॉग एक्स। अब आगे ये रहा dy by D x बराबर कितना, एक्स स्क्वायर को छोड़ेंगे तो डिफरेंशिएशन किस चीज का, लॉग एक्स का, ओके, प्लस अब लॉग एक्स को छोड़ देंगे तब डिफरेंशिएशन कितना, एक्स स्क्वायर का, एक्स स्क्वायर का, एक्स स्क्वायर को छोड़ेंगे लॉग एक्स का differentiation one upon x plus log x को छोड़ेंगे तो एक्स स्क्वायर का टू एक्स। अब आगे मेरे प्यारे बच्चों जल्दी से स्टूडेंट्स इसको अगर कैंसिल कर देंगे एक्स बचेगा। अब देखो टू एक्स इंटू कितना, ये लॉग एक्स बचेगा। अब ध्यान दीजिएगा दोनों में से क्या कर लीजिएगा आप, तो x plus two x log x ऐसे ही छोड़ दो, चिंता की बात नहीं है। तो हमारे पास जो ये dy upon d x आया है वो फाइनली हम इस चीज को कितना यहां तक लिख लेंगे कि सर हमारा dy by D x ऐसा, लेकिन अभी हमें डबल डिफरेंशिएशन की जरूरत है, तो आइए इसको हम लिख देते हैं डबल डिफरेंशिएशन बाय टू। अच्छा पहला दूसरा तीसरा प्रोग्राम, कितना, d square y upon d x square, मतलब d upon d x of कितना, d y by d x. ठीक है, कोई बात नहीं, अभी कर लेंगे। तो d upon d x of कितना बेटा, तो प्यारे विद्यार्थियों x plus two x log x, x plus कितना two x into log x. अब आगे देखो, इसमें हो जाएगा differentiation, तो पहले x का, ओके, प्लस दो बाहर, differentiation किस चीज का, x into log x का। तो बहुत ही मासूम सा सवाल है, बिल्कुल चिंता नहीं करना है। अब आगे देखो, d x किसका, x का, तो x का differentiation कितना, वन होता है, बड़ा सिंपल सा फंडा, ये लिख लीजिए वन प्लस दो कांस्टेंट बाहर, अब x into log x, मतलब x को छोड़ेंगे तो log x का differentiation प्लस log x को छोड़ेंगे तो x का differentiation. अरे फार्मूला होता है भाई। आइए, x को छोड़ देंगे तो log x का differentiation one upon x plus, अब अगर log x को छोड़ देंगे तब x का differentiation वन। अब यहां देखिए वन प्लस x x cut जाएगा तो कितना बचेगा, टू टाइम्स ऑफ कितना, one plus log x, one plus log x. तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों ये जल्दी से d square y upon d x square लिख दो, d square y upon d x square. अब यहां लिख दीजिएगा कि जैसा ये था वैसा ये वाला सिंबल, ये मिटा दिया, शाबाश। अब क्या अभी हमारा सवाल पूरा हो गया? नहीं, हमें चाहिए ट्रिपल differentiation, मतलब तीन ऑर्डर का, यानी तृतीय कोटि का अवकलन चाहिए। हमारे पास क्या आया है, द्वितीय कोटि का। तो या तो विद्यार्थियों जल्दी से नोट कर लीजिए, यहीं पे मिटा दूं या अगला स्लाइड ले लेता हूं। अब अगला स्लाइड लेंगे हम, उसमें आपको बता रहे हैं कि ट्रिपल differentiation का ऑर्डर कैसे निकालते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, <clears throat> क्या हो जाएगा, d cube of y upon d x cube, मतलब होता है d upon d x of d square y upon d x square, मतलब डबल differentiation का एक बार और differentiation, मतलब आ जाएगा ट्रिपल differentiation. तो चिंता की बात क्यों करते हैं, ट्रिपल differentiation जो कि क्या हो जाएगा, d upon d x. अब ये सवाल देख लिया जाए, आगे कितना है, one plus two times of कितना है, one plus two times of, यानी वन प्लस दो गुना वन प्लस लॉग एक्स। ठीक है, तो one plus two times of one plus log x, log x. तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों जल्दी से इस चीज को नोट कर लीजिएगा। अब मैं आपको एक बहुत प्यारी सी चीज बताता हूं कि अब differentiation किस चीज का, इस वन का प्लस दो बाहर d upon D x किस चीज का, इस वन का, plus d upon d x किस चीज का, इस लॉग एक्स का। खुश? अब सुनिएगा, वन का differentiation जीरो प्लस वन का differentiation zero plus log x का differentiation वन अपॉन एक्स।
अब सुनिएगा, zero plus one upon x, one upon x into में दो कितना, टू अपॉन एक्स। तो क्या आ गया, डी क्यूब ऑफ वाई है ना अपॉन डी एक्स क्यूब या ट्रिपल डिफरेंशिएशन कितना आ गया बेटा, तो टू अपॉन एक्स। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों जल्दी से इसको नोट करिएगा। अब अगर आपने नोट कर लिया तो हम आपको दिखाते हैं क्या पूछा था इसने कि triple differentiation two upon x है। तो एक बार जल्दी से ये भी कॉपी कर लो, एक बार वो भी। अगला सवाल की तरफ देखेंगे, अगला सवाल कैसा है। <clears throat> तो अगर आपने इस सवाल को नोट कर लिया है तो इससे बढ़िया तो कोई बात नहीं हो सकती है। ठीक है, इनका अगला स्क्रीन भी क्लियर कर दिया जाए बिल्कुल, ताकि आगे बच्चों को काम आएगा। तीसरे सवाल के बाद हमारा सवाल चौथे तरफ जाएगा। ये देखिए क्या बात है, एक्स स्क्वायर ई की पावर ए एक्स हो तो double differentiation of x square पता करना है। मतलब ठीक है, अभी करके देते हैं। आइए, y बराबर सबसे पहले लिखिए x का स्क्वायर इंटू ई की पावर x। Okay, पहला सवाल खत्म। दूसरा सवाल कितना, dy upon D x बराबर कितना बेटा, तो d upon d x of कितना, y, और y की वैल्यू कितनी है, एक्स स्क्वायर इंटू ई की पावर ए एक्स। तो ध्यान दीजिएगा, x का स्क्वायर छोड़ देंगे तो d upon D x किस चीज का, e की पावर ए एक्स का, प्लस e की पावर ए एक्स को छोड़ देंगे तब डिफरेंशिएशन किस चीज का, एक्स स्क्वायर का। बहुत टफ है नहीं। अब आइए, x का स्क्वायर डिफरेंशिएशन ऑफ e की पावर ए एक्स कितना, e की पावर ए एक्स, और ए एक्स का डिफरेंशिएशन ए एक्स का वन, खत्म, प्लस e की पावर ए एक्स का e की पावर x। अब सुनो, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कितना, अरे टू एक्स, सिंपल। अब आगे कुछ कॉमन लिया जा सकता है तो ले लो, नहीं लिया जा सकता है कोई बात नहीं, लेकिन e की पावर कुछ नहीं तो कितना, ए एक्स कॉमन तो लिया जा सकता है ना, e की पावर ए एक्स कॉमन लिया जा सकता, बिल्कुल लिया जा सकता है, a into x square, तो ए एक्स स्क्वायर। ओके, वैसे तो x common भी ले सकते थे लेकिन चिंता मत करो, कोई बात नहीं, तो टू एक्स है ना। मैं समझदार रहता ना तो जल्दी से x भी कॉमन ले लेता, लेकिन कोई बात नहीं, चिंता नहीं करो। देखो dy by D x आ गया ना, आराम से एकदम खुशियां मनाओ, dy by D x. अब ये सवाल को हमने इक्वेशन वन के बाद टू मान लेते हैं, खुश। अब हमें चाहिए बेटा जी डबल डिफरेंशिएशन। अब डबल डिफरेंशिएशन कैसा होता हम बताएंगे। आइए, देखिएगा y to मतलब d square y upon d x square. अरे ये नहीं लिखते डायरेक्ट, डबल डिफरेंशिएशन तो पूछा ही है। आइए d square y upon d x square है ना, ये दूसरा तीसरा स्टेप, ठीक है। इसका मतलब डिफरेंशिएशन किस चीज का, तो d y upon d x का। अब ध्यान दीजिएगा कि डबल डिफरेंशिएशन अगर ऐसा निकालना है तो क्या करेंगे हम, ये लीजिए d upon D x निकालेंगे और dy by D x कितना है, कितना है जल्दी देखो, e की पावर x, e की पावर ए एक्स, ठीक है, a x square plus two x, a x square plus का टू एक्स। बहुत ही बढ़िया, पहला और दूसरा दो फंक्शन है तो ध्यान दीजिएगा, पहला फंक्शन ये दूसरा फंक्शन। अब e की पावर ए एक्स को छोड़ दीजिएगा तो उसका डिफरेंशिएशन, तो किस जिसका डिफरेंशिएशन देखिए ए एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स का। अब आगे बेटा ए एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स को अगर छोड़ देंगे तब डिफरेंशिएशन किसका, पहले वाले का, यानी e की पावर ए एक्स का। अच्छा थोड़ा सा जगह बना ले, ये लो, देख रहे हो टैलेंट, टैलेंट और टेक्नोलॉजी, वाह। अब इनटू में कितना, अरे नहीं नहीं कोई बात नहीं, आइए फिर डिफरेंशिएशन ऑफ कितना, e की पावर ए एक्स। यहां अगर लिख लिया है तो जल्दी से चेक कर लो एक बार आप, है ना, जल्दी से चेक करिए। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, e की पावर ए एक्स, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब ए एक्स स्क्वायर मतलब क्या, तो a को छोड़ेंगे भाई साहब, डिफरेंशिएशन होना है ना, एक्स स्क्वायर का टू एक्स प्लस दो बाहर x का डिफरेंशिएशन वन। सबसे प्यारी बात, इसको करना ही नहीं है भाई साहब, कॉमन सेम टू सेम, तो ए एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स, बढ़िया से एकदम सेम टू सेम। अब e की पावर ए एक्स का डिफरेंशिएशन, e की पावर ए एक्स और ए एक्स का a, क्या कॉमन हो जाएगा दोनों में से, e की पावर ए एक्स, अब टू ए एक्स प्लस का टू प्लस का a है बाहर, अब a into ये वाला कितना, ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर, खुश, प्लस का टू ए एक्स।
तो आपने देखा, देखो टू एक्स प्लस का two x four x, direct लिख दो कितना, e की पावर ए एक्स, ये हो जाएगा फोर एक्स, ये कितना बेटा प्लस का टू, ये कितना ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर। खुश देख रहे हो आप, ये कितना प्यारा उत्तर प्राप्त हुआ, किसके बदौलत, d square y upon d x square की बदौलत। तो प्यारे बच्चों जल्दी से इसको नोट कर लीजिएगा, हम जल्दी से चलने वाले अगले सवाल की तरफ। अगर आपको ये सवाल समझ में आ गया तो देखो, सबसे पहले बाई लिया हमने और हमको पता था कि ये दो लोगों का मल्टीप्लाई है, तो एक्स स्क्वायर को छोड़ेंगे तो ई की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन प्लस ई की पावर एक्स को छोड़ेंगे तो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन, चाहे तो आप इसको ब्रैकेट में लिख सकते हैं। ई की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन ई की power a x into a x का डिफरेंशिएशन ए। अब आगे यहां पे कितना एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स रहा, दोनों में से हमने सिर्फ ई की पावर एक्स ही कॉमन लिया है, बाकी चीजों को कॉमन नहीं लिया, सेम टू सेम वैसे ही छोड़ दिया। ये हमारा dy by D x हो गया। हमें चाहिए था डबल डिफरेंशिएशन, तो डबल डिफरेंशिएशन मतलब कितना, डिफरेंशिएशन का फिर से डिफरेंशिएशन, तो differentiation of d y by d x. अब मेरे प्यारे students d upon d x किस चीज का, e की पावर एक्स और a x square plus two x, ये देखो। अब इस सवाल को उठा करके मैंने यहां लिखा, अरे ये भी तो फर्स्ट इंटू सेकंड है, तो ध्यान दीजिएगा e की पावर x को छोड़ दिया तो x square plus two x का डिफरेंशिएशन जो कि हमने आगे कर भी दिया है, a बाहर लेने के बाद एक्स स्क्वायर का टू एक्स और टू एक्स का टू, ठीक है। अब a x square plus two x को छोड़ देंगे तो e की पावर x का डिफरेंशिएशन जो कि e की पावर x और फिर ए एक्स का डिफरेंशिएशन a। Constant में हमने फिर से e की पावर ए एक्स ही ले लिया है। अब जो बचा है तो टू एक्स प्लस का दो, इधर ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर, अच्छा ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर क्यों, ये वाला ए मल्टीप्लाई हुआ ए में तो ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर और ए का मल्टीप्लाई फिर टू ए में तो टू एक्स। अब two a x two x हमारे पास चार ए एक्स हो गया, ये टू हो गया, ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो गया। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों जल्दी से आप इस चीज को कॉपी कर लीजिएगा। अब हम चलेंगे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल देखते हैं और बढ़िया होना चाहिए। अगला सवाल उदाहरण पांच। वाह, इन्होंने बोला है कि सर e की पावर y और x plus one बराबर वन अगर है तो आप तो मुझे ये बता दो कि इसका जो डबल डिफरेंशिएशन होगा वो सिंगल डिफरेंशिएशन के क्या हो जाएगा, स्क्वायर के बराबर। ठीक है, पहले सिंगल डिफरेंशिएशन निकालते हैं, फिर डबल डिफरेंशिएशन भी निकालेंगे और चेक कर लेंगे क्या वो पहले और दूसरे के स्क्वायर के बराबर है। तो अब आइए देखिएगा, सबसे पहले तो सवाल लिखा जाए e की पावर y, फिर यहां पे कितना इक्वल टू e की पावर y equal to लिख सकते हैं। अरे पहले पूरा सवाल लिखते हैं, इतना सोचने की क्या बात है, इक्वल टू क्यों लिख दिया, पहले पूरा सवाल पहले लिख दिया जाए।
अब आगे e की पावर y बराबर one upon x plus one, तब इसका डिफरेंशिएशन करने पर क्या मिलेगा, d upon d x of e की पावर y बराबर d upon d x of कितना, one upon x plus one. तो अब ध्यान दीजिएगा e की पावर y का डिफरेंशिएशन क्या, तो ध्यान दीजिएगा इसका डिफरेंशिएशन कितना, e की पावर y और dy upon D x. अब आगे one upon x plus one का डिफरेंशिएशन कितना है मैं बताता हूं, तो माइनस का one upon x plus one का होल स्क्वायर। अब आगे अगर आपको डिफरेंशिएशन नहीं आता इसका तो मैं आपको एक बार करके रफ में बता दे रहा हूं, मैं मिटा दूंगा फिर। तो differentiation of one upon x plus one, अब x plus one की पावर इनडायरेक्टली कितना, माइनस वन का डिफरेंशिएशन है ना, सवाल को ही सीधा कर लिया, ऊपर लेके गए। अब जब सवाल को ऊपर लेके गए तो पावर का नीचे हो जाएगा माइनस वन और x plus one की power minus one minus one, यानी और साथ ही साथ डिफरेंशिएशन हो, ये तो पावर का डिफरेंशिएशन, अब फलन का यानी x plus one का, तो x का डिफरेंशिएशन वन और इसका जीरो, ये कितना हो जाएगा x plus one की पावर माइनस वन। अब इसको चाहो तो मैं वापस कैसे लिख सकता हूं, अच्छा माइनस टू हो गया, x plus one की पावर माइनस टू, इसको क्या लिख सकता हूं मैं, वन के अपॉन में x plus one का होल स्क्वायर। अब मल्टीप्लाई में वन प्लस जीरो कितना, वन, और ये कितना है इंटू में कितना, माइनस वन। तो देखो उत्तर कितना हो जाएगा, माइनस का one upon x plus one का होल स्क्वायर। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों अगर आपको ये सवाल समझ में आएगा तो देखो इसको मैंने डायरेक्ट एक ही स्टेप में लिख दिया कि one upon x plus one का डिफरेंशिएशन कितना, minus one upon x plus one का होल स्क्वायर। अब अच्छा उसको मिटा दूंगा ताकि मुझे जगह की जरूरत पड़ेगी आगे। D y by d x equal to कितना हो जाएगा, d y by d x बराबर क्या हो जाएगा, तो e की पावर y इसके अपॉन में, तो माइनस का वन अपॉन आप लिख सकते हो e की power y into x plus one का होल स्क्वायर। अब ध्यान दीजिएगा e की पावर y का, देखो यहां पे तो उत्तर समझ में आ गया होगा। अब मैं एक चीज आपसे गिफ्ट मांगूंगा, क्या, e की पावर y की वैल्यू कितनी, मैं चाहता हूं e की पावर y की वैल्यू x के टर्म्स में ही पुट कर दिया जाए। तब देखिए प्यारे विद्यार्थियों क्या हो जाएगा, dy upon d x बराबर minus one upon x plus one का होल स्क्वायर पहले से ही चल रहा है। अब आइए देखिएगा dy by D x बराबर कितना होगा, e की पावर y की वैल्यू कितना है, one upon x plus one. तो जरा इसको अलग कलर से लिख दिया जाए तो वन वन के अपॉन में x plus one. अब देखो वन के अपॉन में कितना, x plus one, तो x plus one से x plus one का ऊपर एक स्क्वायर है, तो भाई साहब स्क्वायर का मतलब कितना, x plus one गुना x plus one, मतलब दो बार x plus one, तो x plus one से x plus one cut जाएगा, तो बचेगा आपके पास माइनस वन अपॉन सिर्फ x plus one, कितना, minus one upon x plus one, किसके बराबर, dy upon d x के।
अब ध्यान दीजिएगा, ये डिफरेंशिएशन आपका प्राप्त हुआ, साथ ही साथ आपको एक और चीज चाहिए था, डिफरेंशिएशन का होल स्क्वायर। तो मैं चाहता हूं डिफरेंशिएशन का होल स्क्वायर भी आप कर लो, चिंता की बात नहीं है, लिख लीजिए। अब d by d y upon d x है, d y upon d x है, अगर इसका होल स्क्वायर कर लें मतलब minus one upon x plus one का होल स्क्वायर इक्वल टू कितना बेटा, तो one upon x plus one का होल स्क्वायर। अब जैसे ही इसको होल स्क्वायर आप करेंगे तो वन माइनस वन का स्क्वायर कितना, वन, और इसको क्या लिख सकते हैं आप, इसको आप लिख सकते हैं कितना, नीचे x plus one का होल स्क्वायर ओपन करके इक्वेशन टू। अब हमें एक चीज और लाना है, क्या, डबल डिफरेंशिएशन। तो दो ऑप्शन है हमारे पास, या तो इस रफ वर्क को हटा दें तो यही कर दें, लेकिन रहने दो यार, रफ वर्क भी काम की चीज है, है ना। ओके, तो ये जल्दी से इधर लिख दीजिएगा रफ वर्क, ठीक है। हम अगला ही पेज ले लेते हैं। तो विद्यार्थियों सबसे पहले कॉपी करिएगा equation one, dy by dx निकल चुका, dy by dx का होल स्क्वायर यानी कितना, one upon x plus one का होल स्क्वायर भी निकाल चुके, तो हमारा ये वाला टर्म्स कंप्लीट हो चुका है। अब हमें चाहिए डबल डिफरेंशिएशन, तो आइए जरा देखिए डबल डिफरेंशिएशन बराबर क्या हो जाएगा, तो d square by upon d x square, ये हमें बनाना है एल एच एस या आर एच एस के जैसा। तो d upon d x of d y upon d x होता है। अब ध्यान दीजिएगा, d square by upon d x square, okay, बराबर d upon d x of, अब सुनिएगा d y by d x की वैल्यू कितनी थी, जल्दी से कॉपी कर लो, minus one upon x plus one, minus one upon x plus one, तो लिख दीजिए माइनस का one upon x plus one. अब इसका डिफरेंशिएशन देखिए क्या होगा, तो इसका डिफरेंशिएशन होगा x plus one का होल स्क्वायर, या x plus one को ऊपर लेके जाएंगे तब डिफरेंशिएशन कितना, माइनस वन का और माइनस, इस माइनस वन को छोड़ देंगे तब डिफरेंशिएशन हो जाएगा x plus one का। खुश। अब आगे नीचे कितना, x plus one का होल स्क्वायर, अब आगे x plus one को छोड़ देंगे, ठीक है, माइनस वन का differentiation zero, minus of minus plus one, अब x का डिफरेंशिएशन वन प्लस जीरो, अब one plus zero one, one into one one, और जीरो का मल्टीप्लाई किसी के साथ तो zero upon x plus one का होल स्क्वायर। शाबाश, ये इक्वेशन तीसरा किसके बराबर, d square y upon d x square. तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों जल्दी से इस चीज को कॉपी कर लीजिएगा। अब आगे सुनिएगा, तो one upon x plus one का होल स्क्वायर। अब सारी बातें हो जाए, सारी बातें हो जाए तो जल्दी से देखो dy by D x का होल स्क्वायर कितना, one upon x plus one का होल स्क्वायर। अब यहां देख लो double difference one upon x plus one का होल स्क्वायर, तो by one two and three, तो बाई कितना बेटा वन टू एंड थ्री। वैसे तो वन का रूल नहीं है तो वन नहीं भी करे तो भी चलेगा, डायरेक्ट लिख सकते हैं टू एंड थ्री। तो डाई डायरेक्ट आप लिख सकते हैं कितना वन टू एंड थ्री, या आपके प्यार में ये भी बोल सकते हैं बेटा कि दो एंड तीन से, समीकरण दो एवं तीन से। तो क्या, तो जो आपका डबल डिफरेंशिएशन है d square y upon d x square, वही तो आपका d y by d x का होल स्क्वायर है, है ना। अब देखो यही बात तो प्रूफ करना था, तो जल्दी से प्यार से लिख दीजिएगा इति सिद्धम या हेंस प्रूव्ड, इति सिद्धम या है ना हेंस प्रूव्ड। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों सवाल बड़ा इजी था, लेकिन मेहनत करना बहुत जरूरी था। अच्छा, बहुत बार इसमें आपसे मिस्टेक भी हो सकती है, कभी स्क्वायर में, कभी मल्टीप्लाई करने में, कभी डिवाइड करने में, तो बिल्कुल थोड़ा सा बारीक से ध्यान दीजिएगा क्योंकि सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो विद्यार्थियों जल्दी से नोट कर लीजिएगा इस सवाल को। अब हम अगले सवाल की तरफ जल्दी से चलते बेटा। अगला सवाल क्या है हमारे पास, देखिए जरा। आय शाबाश, ये भी मिटा दिया जाए। अब सवाल पांच के बाद छह कितना है, चेक करो एक बार जल्दी। तो सवाल है भाई साहब y बराबर साइन इनवर्स x का होल स्क्वायर और आपको चाहिए one minus x square double differentiation minus x dy by dx equal to two. अब इस सवाल को आप देखते जाइए। अच्छा, स्टेप्स में जरा ध्यान रखिएगा, स्टेप्स में ध्यान रखिएगा कि कौन सा स्टेप कहां से आता है, क्योंकि ये चीज बड़ा इंपॉर्टेंट है, विद्यार्थी यहां पे जरा अटक जाते हैं। तो विद्यार्थियों ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले आपका प्रथम रूल, तो भाई साहब y निकाल लीजिए, तो साइन इनवर्स x का whole square, that is the equation one, खत्म। अगला, अब डिफरेंशिएशन, क्योंकि भाई साहब देखो dy by dx भी चाहिए और डबल डिफरेंशिएशन भी चाहिए, दोनों चाहिए। आओ तो dy upon D x बराबर कितना हो जाएगा, तो d upon d x of कितना, साइन इनवर्स x का होल स्क्वायर। अब देखो पहले तो पावर का डिफरेंशिएशन, चेन रूल। अब आइए, तो दो गुना साइन इनवर्स x की पावर दो माइनस वन, यानी कितना, अगली बार वन हो जाएगी। वैसे बताने की जरूरत नहीं विद्यार्थियों, अब बारहवीं में आ चुके हैं, लेकिन फिर भी अब चेन रूल से फिर साइन इनवर्स x का डिफरेंशिएशन, यानी पहले पावर का फिर साइन इनवर्स x का। अब आइए, दो गुना साइन इनवर्स x की पावर वन, अब किसी की पावर वन लगाओ या मत लगाओ एक ही बात है, तो two into sine inverse x. अब साइन इनवर्स x का differentiation one upon under root one minus x square, तो इसको प्यार से लिख देता हूं मैं, सुनो, two sine inverse x के अपॉन में under root one minus x square, ये इक्वेशन टू किसके बराबर, dy upon D x के। तो जहां भी ऐसा टर्म्स बनेगा मतलब हम dy by D x लिख सकते हैं, या जब dy by D x की जरूरत होगी तो हम two sine inverse x upon under root one minus x square भी लिख सकते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, हम जरा डबल डिफरेंशिएशन की तरफ चल लें, क्यों? क्योंकि सवाल में डबल डिफरेंशिएशन भी पूछा है। अब यहां पे जो सावधानी वाली बात मैं बताना चाहता था, देखो डबल डिफरेंशिएशन में वन माइनस एक्स का स्क्वायर चाहिए, अंडर रूट चाहिए, अभी नहीं चाहिए। मतलब अब हम इस सवाल को अगर देखें, अगर इसको मल्टीप्लाई में लेके चले जाएं तो देखो क्या होता है, बड़ा अच्छा सा चीज है। और इस स्टेप के बाद dy upon D x के मल्टीप्लाई में अगर under root one minus x square लिया जाए तो क्या हो जाएगा, मैं बताता हूं, इक्वल टू बच जाएगा टू साइन इनवर्स एक्स। अब यहां पे दो काम, या तो दोनों तरफ डिफरेंशिएशन कर दिया जाए या क्या कर दिया जाए, स्क्वायर कर दिया जाए, both side both side square कर दिया जाए। तो ध्यान दीजिएगा, स्क्वायरिंग बोथ साइड या हिंदी में दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग, अच्छा एक्स स्क्वायर ऐसा, लेकिन एक्स स्क्वायर मत लिखिएगा, मैं पर्सनली बोल रहा हूं क्योंकि देखो सवाल में एक्स पहले यूज हो चुका है, तो आप बस वर्ग लिख दो, बस बात खत्म हो जाती। तो मैं भी अब ये स्क्वायर नहीं लिखूंगा, क्या करूंगा, सिर्फ वर्ग लिख दूंगा। तो आप ऐसी गलती अगर आपसे होती है तो भी आप भी ऐसा सुधार कर लेंगे, अच्छा हमारे सर ने ऐसा सिखाया था। तो क्या करेंगे, दोनों तरफ वर्ग करने पर, करने पर, अब ये चीज मैंने बोला था ऐसा नहीं लिखना है, ऐसा मिटा दीजिएगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर हो सकता है उसका आगे चलकर कोई टर्म्स भी क्रिएट हो जाना, तो इसीलिए अब आइए दोनों तरफ वर्ग करने पर कर दिया जाए, दोनों तरफ वर्ग कर देंगे तो इसका अंडर रूट का स्क्वायर सिर्फ वन माइनस एक्स स्क्वायर बच जाएगा। अब आगे dy upon कितना dx equal to कितना बेटा, दो का स्क्वायर चार। अच्छा dy by D x का भी तो स्क्वायर होगा ना, dy by D x का भी तो स्क्वायर होगा। आइए दो का स्क्वायर चार और साइन इनवर्स एक्स का स्क्वायर। अब मेरे पास एक ऑप्शन और भी है कि साइन इनवर्स एक्स का जो स्क्वायर है उसकी जगह मैं वाई पुट कर दूं, ऐसा भी करा जा सकता है, कोई चिंता की बात नहीं है। या जैसे आप उसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो आप ऐसा यानी dy by D x भी लिख सकते हैं। तो जो आपकी इच्छा वैसा कर लीजिए। तो अगर आप मेरे को इजाजत दो तो मैं यहां पे इस चीज को यानी कि साइन इनवर्स एक्स का जो स्क्वायर है, साइन इनवर्स एक्स का जो स्क्वायर है उसकी जगह मैं वैल्यू पुट करना चाहता हूं। अगर आप इजाजत दे तो कर दें। आइए अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखिएगा, फोर वाई लिख देता हूं, ये वन माइनस एक्स स्क्वायर, अच्छा देखो पहला function into dy upon d x का होल स्क्वायर पहला फंक्शन इंटू दूसरा फंक्शन। अब मैं चाहता हूं दोनों तरफ अवकलन कर दिया जाए, तो लिख दो दोनों तरफ अवकलन करने पर, यहां से स्टेप बढ़ने वाले हैं, ध्यान दीजिएगा, लेकिन उत्तर यहीं से आएगा। दोनों तरफ अवकलन करने पर क्या हो जाएगा, तो सुनिएगा, अगर आप थोड़ा सा इस चीज को प्यार से देखें तो ये y का कलर हल्का सा चेंज कर दिया जाए। आइए अब बेटा फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन, तो वन माइनस एक्स स्क्वायर को अगर छोड़ दिया जाए तब डिफरेंशिएशन हो जाएगा कितना, dy upon D x के होल स्क्वायर का dy by D x के होल स्क्वायर का। अब आइए प्लस, अब अगर dy upon D x का होल स्क्वायर छोड़ दिया जाए, dy by D x का होल स्क्वायर छोड़ दिया जाए तो वन माइनस एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन और वन माइनस एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कितना, जीरो, और माइनस एक्स स्क्वायर का minus two x equal to चार इधर और y का dy upon D x. क्या बात है, अब जगह तो बची नहीं, अब अगले पेज की जरूरत है, सेम चीज का मुझे कॉपी पेस्ट चाहिए। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों जल्दी से जरा इसको नोट कर लीजिए, हम अगले सवाल पे चलने वाले हैं। ध्यान दीजिए कितना है, वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो देखो one one minus x square. अब डिफरेंशिएशन किस चीज का देखना, डिफरेंशिएशन है dy by D x के होल स्क्वायर, तो पहले पावर का डिफरेंशिएशन, तो पहले हो जाएगा two dy upon d x और फिर differentiation of dy by d x. सही है, बहुत बढ़िया। अब चाहो तो यहां टू माइनस वन ऐसा लिख दो आपके दिल की खुशी के लिए, लेकिन टू माइनस वन वन होता, बारहवीं कक्षा के विद्यार्थी इतना तो समझ जाएंगे। अब आइए plus minus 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 two x into double differentiation का होल स्क्वायर, तो माइनस का टू एक्स और d y upon d x का होल स्क्वायर। एक बार फिर से चेक कर लीजिएगा, माइनस का two x d y by d x का होल स्क्वायर। अब आगे equal to four d y by d x equal to four d y upon d x. खुश? अब देखिएगा इधर वन माइनस एक्स स्क्वायर, बहुत ही बढ़िया, कितना टू टाइम्स ऑफ ये कितना लगा d y by d x, okay, into में ये कितना d square by upon d x square, हो गया ना डबल डिफरेंशिएशन। अब माइनस का two x d y upon d x का होल स्क्वायर, थोड़ा बाई अच्छे से लिख दिया जाए, अब आगे बराबर four times of dy upon dx। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों अब यहां से मुझे एक चीज चाहिए, चाहो तो आप दो दो कॉमन लेके दो काट दो या कुछ और कॉमन लग रहा है वो भी काट सकते हैं। तो देखो two dy by dx, two times of dy by dx यहां भी है और वहां पे भी है, तो two times of dy upon dx मैं कॉमन ले रहा हूं। तो देखो क्या बच जाएगा, यहां बच जाएगा one minus x square, one minus x square, two dy by dx बाहर ले लिया तो बच जाएगा बेटा d square y upon d x square. बहुत बढ़िया। अब यहां देखो माइनस, ओके माइनस, अब देखो टू बाहर ले चुका हूं और dy by D x एक ही बार गया तो एक x बच जाएगा, दो dy by D x में से एक dy by D x बच जाएगा। आहा क्या बात है, यहां बच जाएगा फोर को लिख सकता हूं दो into two dy by d x लिख सकते हैं ना भाई, चार है, चार को दो इंटू दो लिख सकते हैं, तो दो dy by D x से दो dy by D x cut जाएगा, बचेगा कितना वो देखो प्यार से जरा, वन माइनस एक्स स्क्वायर, अब d square y upon d x square, यहां कितना माइनस का x dy by d x equal to कितना विद्यार्थियों, यहां पे सिर्फ दो बचेगा। अब जरा हम उत्तर की एक बार जांच कर लेते हैं, क्या हमें वही उत्तर प्राप्त हुआ है जो हमें प्रूफ करना था। आइए एक बार चेक करते हैं। आइए, तो वन माइनस एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई डबल differentiation, तो वन माइनस एक्स स्क्वायर का multiply double differentiation minus x dy by d x बराबर two minus x dy by d x बराबर टू। देख रहे हैं आप टैलेंट। तो जल्दी से विद्यार्थी इस सवाल को कॉपी करेगा और मैं अब आपको बता रहा हूं, इसका सबसे जो टर्निंग पॉइंट मुझे लगा वो ये था कि साइन इनवर्स एक्स का जो होल स्क्वायर अगर मैंने पहचान लिया तो उसको बाई लिखना। तो ध्यान दीजिएगा ऐसा जो टर्म्स होता है ना कि तो इन चीजों को आपको पहचानना पड़ेगा कि सवाल को बीच में ही इजी कर लिया जाए। लेकिन विद्यार्थियों सबसे बड़ी मुसीबत आपके साथ ये रहती है कि पूरा जब फ्लो रहता है क्वेश्चंस करने का, जब एक बार पेन आप चलाना शुरू कर दो तो बीच में बहुत बार ये आपके दिमाग में नहीं आ सकता। तो आप क्या करिएगा, प्रैक्टिस इतनी बार थोड़ा कर लेना ऐसे सवालों का जो आपको एग्जाम्स में ना रोक पाए। अब एग्जाम्स में नहीं रुके मतलब मार्क्स ही मार्क्स है, तो ध्यान दीजिए नंबर लाना है तो थोड़ी प्रैक्टिस और अभ्यास अब बढ़ानी पड़ेगी इस लेवल के सवालों में। तो विद्यार्थियों बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है तो इसको आप इंपॉर्टेंट भी डाल दीजिएगा, है ना। अब जल्दी से हम इसको डिलीट कर दें ताकि कितना अगला सवाल किया जा सके, क्लीन कर दिया जाए और ये वाला भी स्क्रीन क्लीन कर दिया जाए। तो विद्यार्थियों सवाल की बारी है सातवें की, एक दो तीन चार पांच छह के बाद सात, वाह, y बराबर a की पावर में a into sine inverse x है। अब देखो same one minus x square है, तो कोशिश करिएगा ना कि जैसे differentiation आए ना तो जो भी वन माइनस एक्स स्क्वायर के जैसा हो उसको मल्टीप्लाई में भेज दो, क्योंकि ये मल्टीप्लाई में आया है। तो विद्यार्थियों रेडी हो जाइएगा। पहला देखिए, पहला स्टेप हम क्या लिखेंगे, y equal to ई की power a into sine inverse x, पहला। अब दूसरा मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखो y का dy upon dx। अच्छा अब मैं बार बार नहीं लिखूंगा कि दोनों तरफ अवकलन करने पर या अवकलन करने पर या दोनों तरफ dy by dx लिखने पर, अब आप बारहवीं कक्षा में पहुंच गए तो इतना तो आप समझ गए होंगे, बाकी एग्जाम में आप इस स्टेप को अगर लिख दें तो बड़ा अच्छा मार्क्स आएगा, तो प्लीज लिख दें आप, है ना। अब आगे d y by d x बराबर कितना, it's a differentiation of, चलो यार आपकी इच्छा से लिख ही देता हूं मैं, आप भी क्या याद रखोगे, है ना, क्योंकि विद्यार्थी बोल सकता है वाह सर आपने खुद नहीं लिखा और हमें बोल रहे हैं कि एग्जाम में लिखिए। हाँ भाई साहब कलयुग है ना। आइए लिखिएगा, दोनों तरफ दोनों तरफ d upon D x लेने पर या अवकलन करने पर, देख लीजिएगा, तो बराबर d upon d x of कितना प्यारा विद्यार्थियों, e की power a sine inverse x। आइए अब e की पावर x का डिफरेंशिएशन e की पावर x, लेकिन x की जगह कौन है, a sine inverse x। अब मल्टीप्लाई में इस टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई में फिर से differentiation a sine inverse x का। तो अब देखो ये तो कॉपी पेस्ट करना था आपको, e की power a sine inverse x का, ओके, और आपका जो ये dy by D x है प्यारा सा ऐसे ही रह जाएगा। अब a ऐसे ही छूट जाएगा तो अपॉन में साइन इनवर्स एक्स का differentiation one minus x square. ये आप चाहो तो समीकरण वन बना सकते हो, ध्यान दीजिएगा। वैसे मैं समीकरण वन इसको बनाना चाहता हूं और समीकरण दो इसको, क्योंकि कभी कभी ना इसकी भी वैल्यू पूछ लेते हैं, तो भैया बोले डाल दो e की power a sine inverse x. अब आइए सवाल में कहीं e की power a sine inverse x दिख रहा है? नहीं दिख रहा, ओके। तो फिर हम कुछ देखना चाहते हैं, e की power a sine inverse x, इसकी जगह बाई पुट कर सकते हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों आपके लिए हिंट हमेशा लेके आता हूं, ध्यान दीजिएगा, e की पावर साइन इनवर्स एक्स को बाई लिखेंगे। देखो ऐसा ही सवाल हमारे पास यहां भी आ गया है, e की power a sine inverse x, तो आप कह दें तो हम जल्दी से पुट कर देते हैं। तो बस ये देखो, अब आइए तो लिख दीजिएगा by one and two, by one and two, मतलब समीकरण एक एवं दो से हम क्या लिख सकते हैं। अच्छा वन माइनस एक्स स्क्वायर इसके मल्टीप्लाई में लेके जा रहा हूं, सुनिएगा, तो one minus x square multiply में under root one minus x square into कितना बेटा dy upon d x, बहुत बढ़िया, बराबर वन माइनस एक्स स्क्वायर चला गया तो क्या बच गया ए, और इस पूरे को लिख सकता हूं बाई, तो बाई और कितना ए, ए इधर लिख दो या इधर मल्टीप्लाई में लिख दो, अब कांस्टेंट है तो आगे लिख देते हैं, ज्यादा बढ़िया रहेगा। अब सवाल को देखा, सवाल ज्यादा ज्यादा ही इजी हो गया। अब मैं चाहता हूं कि इसका स्क्वायर कर दें, क्योंकि वन माइनस एक्स स्क्वायर कितना अंडर रूट में चाहिए क्या आपको? नहीं चाहिए, तो आपको कैसा चाहिए, ओपन में, तो स्क्वायर कर देते, दो मिनट की बात है। आइए लिख दीजिए, दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर अच्छा, अब ये वर्ग करने पर ऐसा नहीं कि पूरे सवाल को दोबारा लिखूं दोनों साइड स्क्वायर करूं, क्या लिखना है क्या? चलो आप भी क्या याद रखोगे, लो वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, और d y by d x okay बराबर ए वाई है बेटा। तो दोनों तरफ अगर हमने स्क्वायर कर दिया तो क्या मिल जाएगा, देखो ये तो अंडर रूट से आ जाएगा तो वन माइनस एक्स स्क्वायर और ये हो जाएगा d y upon d x का बेटा होल स्क्वायर विद्यार्थियों। अब ये कितना, ए स्क्वायर और बाई स्क्वायर। अब जरा फिर से अवकलन करने पर पुनः लिख दो, पुनः अवकलन करने पर, पुनः या दोबारा अवकलन करने पर, अवकलन करने पर, अब जगह थोड़ी कम पड़ रही है, अब तो अगले पेज की जरूरत पड़ेगी। तो देखिए ये सवाल मैं उठा ले रहा हूं, पीछे क्या है, वन माइनस एक्स स्क्वायर और सिंगल डिफरेंशिएशन का होल स्क्वायर, तो वन माइनस एक्स स्क्वायर और d y by d x का होल स्क्वायर बराबर ए और वाई। अच्छा ए बाई है कि ए स्क्वायर बाई स्क्वायर है, a square y square, a square y square. अब उन्होंने क्या बोला, दोनों तरफ अवकलन करने पर, मतलब d upon D x इधर भी और d upon D x इधर भी। अब प्यार से देखिएगा जरा इस सवाल को, यहीं से ट्विस्ट आने वाला है, यहीं से सवाल में वो स्टेप फॉलो होने वाले हैं जहां से उत्तर आपके आने के चांस बढ़ेंगे। अब आगे देखिएगा, वन माइनस एक्स स्क्वायर को छोड़ दिया जाए, ओके, तब डिफरेंशिएशन आपको करना पड़ेगा, डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा कितना, dy upon D x के होल स्क्वायर का plus dy upon d x का होल स्क्वायर अगर छूट जाएगा तब डिफरेंशिएशन किस चीज का बेटा, तो वन माइनस एक्स स्क्वायर का equal to a square constant है, तब डिफरेंशिएशन ऑफ वाई स्क्वायर। खुश? अब आप जल्दी वन माइनस एक्स स्क्वायर छोड़ दिया सर। अब आगे इसका डिफरेंस, अब एक ही लाइन में कर दे रहा हूं इसका differentiation, two dy upon d x dy upon d x power one, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब डी पावर का हो गया dy by D x का फिर से डिफरेंशिएशन, मतलब d square y upon d x square, यानी बाई का डबल डिफरेंशिएशन, क्योंकि जब डिफरेंशिएशन का डिफरेंशिएशन डबल डिफरेंशिएशन, अब डबल डिफरेंशिएशन का फिर differentiation triple differentiation, triple differentiation का अगर डिफरेंशिएशन करेंगे मतलब चतुर्थ डिफरेंशिएशन। अब आइए आगे, पहले को छोड़ा, सेकंड का differentiation plus dy upon dx के होल स्क्वायर को छोड़ा तो इसका differentiation zero minus two x, बड़ा सिंपल सा चीज है। अब आइए आगे, यहां ए स्क्वायर बाहर, टू बाई और बाई का dy upon dx, a square two y और dy by D x. तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों अब सुनो जरा, अब टर्म्स कम करने का टाइम आ गया है। टू और dy by D x यहां भी है, two dy by d x यहां भी है, और टू एक dy by D x तो यहां भी है। आइए तो टू D y upon d x, थोड़ा सा जल्दी से एक बार नोट करना। तो ये two d y by d x अगर हमने कॉमन ले लिया तो क्या बचने वाला, जरा इसको छुपाओ, बचेगा वन माइनस एक्स स्क्वायर के मल्टीप्लाई में डी स्क्वायर बाई अपॉन कितना डी एक्स स्क्वायर। अब विद्यार्थियों ध्यान दीजिएगा, यहां पे dy by D x का स्क्वायर है, मतलब dy by D x दो बार है। अब आगे एक हम बाहर ले लेंगे तो एक dy by D x तो बचेगा, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब टू भी बाहर लेना है तो टू भी चला जाएगा। अब माइनस और एक्स बचेगा, कितना बचेगा बेटा, माइनस ऑफ एक्स, डन। अब ये बंद हो जाए, बराबर कितना two d y upon d x अगर हमने इधर लिख दिया थोड़ा सा बाहर ताकि कैंसिल करने में इजी रहे, तो क्या बचेगा ए स्क्वायर इंटू बाई। क्या ए स्क्वायर जैसा कोई टर्म्स कॉमन लिया जा सकता है क्या? नहीं, अभी तो नहीं दिख रहा, तो कोई बात नहीं, चिंता की बात नहीं है। तब देखो अगली बार अगर आप इसको प्यार से देखें तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे आपके पास, two d y by d x, two d y by d x, तो आपके पास जो बचेगा उसको देख लो, <clears throat> वन माइनस एक्स स्क्वायर के साथ d square y upon d x square. अब माइनस का x d y by d x equal to कितना विद्यार्थियों, ए स्क्वायर बाई। अब मैं चाहता हूं कि जरा एक बार उत्तर की जांच कर ली जाए, क्या हमारा उत्तर ऐसा है या कुछ अलग है। कुछ अलग है तो हम ऐड करेंगे, और अगर आ गया तो मजा ही आ जाएगा, चिंता की बात नहीं। तो देखिएगा बेटा, तो वन माइनस, देखो one minus x square double differentiation, देखो क्या है, one minus a square double differentiation, फिर कितना minus x single differentiation, minus x single differentiation, बस माइनस का ए स्क्वायर बाई चाहिए। अच्छा कोई बात नहीं, माइनस का ए स्क्वायर बाई चाहिए तो ये जो प्लस में ए स्क्वायर बाई उठा के इधर ले आओ, हो गया माइनस ए स्क्वायर बाई। अब आगे देखिए, तो इसको मिटा दिया जाए, मतलब इसकी जरूरत नहीं है, एक स्टेप और है। आइए, तो वन माइनस एक्स स्क्वायर, फिर कितना d y by d square y upon विद्यार्थियों डी एक्स स्क्वायर माइनस का x times of d y upon d x, अब माइनस का ए स्क्वायर बाई बराबर शून्य। तो यही तो आपको चाहिए था। देखिए जरा, ओके, ये देखिए, ये शाबाश। तो मेरे प्यारे बच्चों जल्दी से इसको नोट कर लीजिएगा, क्योंकि अगर ये सवाल बहुत अच्छे से समझ में आ गया है तो आप समझिए कि एग्जाम में आपके मार्क्स पक्के हैं। ये लगभग चार मार्क्स में तो ये सवाल लगभग आना ही चाहिए। अगर आपने स्क्रीनशॉट ले लिया तब हम इसको डिलीट कर देते हैं। अब ये क्लियर करने के बाद हम इसका फर्स्ट पेज भी क्लियर कर देते हैं बेटा, है ना। अब देखिए हमारा अगला प्यारा सा सवाल कैसा होने वाला है। तो सवाल नंबर सात के बाद सवाल नंबर आठ। वाह, सवाल देख रहे हैं क्या है, y बराबर यदि a cos mx plus का b sin mx है। अच्छा ऐसे सवाल ना जब आ जाते हैं ना तो mx, nx, px और ऐसा qx ऐसा कोई सवाल आ जाए तो विद्यार्थियों को लगता है बाप रे ये तो बड़ा टफ है। लेकिन ध्यान दीजिए इसमें क्या कोई नंबर है ही नहीं, तो ये ज्यादा इजी आपके लिए होता है क्योंकि कैलकुलेशन में ये number same to same constant mx आ जाते हैं, या nx अगर रहता तो वो भी आ जाता। अब इन्होंने पूछा जो डबल डिफरेंशिएशन है ना वो m square by के साथ जब प्लस करेंगे तो आंसर में जीरो आना चाहिए। हमें क्या ट्राई करके देखते हैं, अभी के अभी देखो ट्राई करो। चलो बेटा आओ, y बराबर ऐसा है तो देखिएगा चूंकि y बराबर कितना बेटा a cos mx plus का b sin mx। अब हम क्या करेंगे भाई, डबल डिफरेंशिएशन निकालना है तो पहले सिंगल डिफरेंशिएशन चाहिए होगा, और जैसे हम सिंगल डिफरेंशिएशन लाएंगे हम डबल डिफरेंशिएशन उसके बाद कर लेंगे। तो पहले तो सिंगल डिफरेंशिएशन लाया जाए, तो पहले इसको समीकरण वन लिख दे रहा हूं मैं, आओ लिख दीजिए दोनों तरफ अवकलन करने पर, दोनों तरफ अवकलन करने पर, अवकलन करने पर करने पर क्या हो जाएगा, y बराबर a cos mx plus का b sin mx। बोले सर ये तो सवाल आपने दोबारा लिख दिया। अरे रुका भी करो यार, ये प्यारा शिक्षक अच्छा पढ़ाएगा आपको। तो d upon d x y के साथ भी लेने पे, या तो देखो कांस्टेंट है तो कांस्टेंट बाहर, तब differentiation of cos mx, अब differentiation of sin mx। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों जल्दी से देखिए इस चीज को क्या होने वाला है। तो देखिएगा dy upon d x equal to a बाहर cos mx का डिफरेंशिएशन माइनस का sin mx और ये m आगे प्लस b बाहर sin mx का cos mx और फिर इस mx का डिफरेंशिएशन m। समझ, अरे chain rule, cos sin mx का cos mx और mx का डिफरेंशिएशन कितना, m बाहर x का वन, तो m into one m, समझ गए ना। हाँ अब आगे सुनिएगा, जैसे ही ये सवाल हुआ मैं चाहता हूं एक बार और डिफरेंस, क्योंकि हमें चाहिए बेटा डबल डिफरेंशिएशन। क्या चाहिए, डबल डिफरेंशिएशन। जल्दी से प्यार से देखो, अब दोनों तरफ दोनों तरफ पुनः अवकलन करने पर, पुनः मतलब फिर से, पुनः अवकलन करने पर, अवकलन करने पर क्या होगा देखो, तो ये रह गया dy upon D x. पहले दोबारा सवाल लिख दे रहा हूं मैं, है ना, चिंता की बात नहीं। तो माइनस का ए एम, माइनस का ए एम, अब ये कौन है, साइन एम एक्स, ऐसा, फिर कितना प्लस का बी एम और कॉस एम एक्स, एंगल है ना। अब चूंकि पुनः अवकलन करना था, कोई बात नहीं, तो इसके आगे भी d upon D x है ना, अब ये बन जाएगा डबल डिफरेंशिएशन, कोई बात नहीं, कांस्टेंट बाहर, इसका भी डिफरेंशिएशन। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों इसका भी डिफरेंशिएशन, क्या बचेगा, एक छोटा सा बात का ध्यान देना, क्योंकि इसके बाद सिर्फ एक ही स्टेप बचेगा, है ना। आइए, तो बचा नहीं तो इधर ही लिख दूं क्या मैं, अगर आप बोलो तो लिख देते हैं, थोड़ा सा छोटा कर लेता हूं इसको मैं, क्योंकि कैलकुलेशन के लिए जगह की जरूरत तो पड़ेगी। थोड़ा सा छोटा कर लेते बस, ज्यादा नहीं करेंगे, परेशान मत हो बस। ए देख रहे हो जगह बच गई भाई सब। अब आगे, वाह, ये होता है टैलेंट। साइंस तो यही है यार, मतलब विज्ञान की बात ही अलग है। पहले हम लोग ना बोर्ड पे अगर पढ़ाते थे, चौक से लिख लिख कर ना सांसों में भर जाता था। अब देख रहे हो एकदम टेक्नोलॉजी, जिसके पास होगी टेक्नोलॉजी वो दुनिया में आगे जाएगा बेटा। अब आइए, d y by d x का फिर से d y by d x का फिर से डिफरेंशिएशन, मतलब d square by upon d x square equal to कितना हो जाएगा, माइनस का ए एम माइनस का ए एम। अब साइन एम एक्स का कॉस एम एक्स और एम एक्स का डिफरेंशिएशन एम प्लस का बी एम प्लस का बी एम, एक काम करो इसको नीचे कर देता हूं, प्लस का बी एम और सुनो बेटा कॉस एम एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस का साइन एम एक्स और एम एक्स का डिफरेंशिएशन फिर से एम। अब आइए d square by upon d x square क्या हो जाएगा, इस बात पे ध्यान देना है, सुनिएगा। M into m, m square बाहर ले लेता हूं, अच्छा माइनस इसमें भी है, माइनस भी बाहर ले रहा हूं, सुनिएगा m और m बाहर ले लिया तो क्या बच गया, a cos M x, पक्का। अब सुनिएगा, माइनस बाहर आ चुका है, m into m बाहर आ चुका है, तो क्या बच जाएगा, b sin m x, कितना बेटा, तो प्लस का b sin m x. अब यहां पे एक चीज मैं आपको बताने वाला हूं, इसको आप चाहो तो समीकरण दो के बाद तीन नाम दे, समीकरण दो। अब बाई वन एंड टू, अब बोले मास्टर साहब आपने तो one by one and two लिख दिया, आपको तो पता होगा पहले से। नहीं प्यारे बच्चे, आपको भी ये बात पता है, सुनिएगा ध्यान से।
है ना। लो देखो जरा, इस पूरे सवाल को a cos m x plus का b sin m x को क्या बोलते हैं अपन, बाई। आपके पास क्या आया है, ठीक है, तो a cos m x plus b sin m x। अब देखिए a cos m x plus का b sin m x, ये क्या है, तो विद्यार्थियों ये है बाई। तो इस पूरे सवाल को मैं प्यार से लिख सकता हूं बाई। अब ध्यान दीजिएगा क्या हो गया, d square y upon d x square, यानी कि ये जो डबल डिफरेंशिएशन है आपका वो क्या हो जाएगा, माइनस का एम स्क्वायर इंटू इस पूरे की जगह y। अब सुनिए प्रूफ क्या करना था, प्रूफ क्या करना था, सुनो ध्यान से। डबल डिफरेंशिएशन प्लस का एम स्क्वायर वाई मतलब इक्वल टू के इधर नहीं रखना, कोई बात नहीं, हम भी उठा के इधर ले आएंगे। लो अभी क्या हो जाएगा, तो d square y upon d x square इधर आ गया तो प्लस का एम स्क्वायर बाई बराबर शून्य। तो मेरे प्यारे बच्चे जल्दी से देख लीजिएगा, आपका ये मासूम सा उत्तर प्राप्त हुआ है। अब ध्यान दीजिएगा उदाहरण आठ अगर आपको समझ में आया है, इतना प्यारा प्यारा सा, लेकिन यही ध्यान दीजिए कि बीच में से जो टर्म सिलेक्ट करने रहते हैं ना, ये कहीं ना कहीं बच्चों की दिक्कत वाली बात रहती है। शुरू के चार पांच क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर लोगे ना तो बाकी के क्वेश्चंस में आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो मैं चाहता हूं बार बार इसको प्रैक्टिस करें, तो प्लीज थोड़ा प्रैक्टिस का जो टाइम है ना वो आप बढ़ा दो, दो घंटे तीन घंटे आप प्रैक्टिस करने लगो, यानी कि बीस क्वेश्चन तीस क्वेश्चन आप थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लो। बस एक ही टॉपिक ऐसा है जिसमें आपको थोड़ा मेहनत की ज्यादा जरूरत है, क्योंकि बीच में से ऑब्जर्व करना थोड़ी मुश्किल काम तो है ही। तो विद्यार्थियों अब आगे ध्यान दीजिएगा, उदाहरण आठ के बाद एक और उदाहरण लेते हैं या एक आध सवाल अगला लेते हैं। क्या है, आइए, पहला सवालों में से एक है, यदि y बराबर टू साइन एक्स प्लस का थ्री cos x है तो सिर्फ डबल डिफरेंशिएशन प्लस y बराबर जीरो होगा, ऐसा प्रूव कर दो। तो देखो पहले आप डबल डिफरेंशिएशन निकालो, वहां तक तो सवाल चलने दो, है ना। अब आगे तो y बराबर क्या है विद्यार्थियों, तो y बराबर कितना है, y बराबर two sine x okay plus का थ्री cos x, खत्म, इक्वेशन वन। आइए दोनों तरफ अवकलन कर देंगे, तब dy upon D x बराबर कितना, टू साइन एक्स का differentiation cos x plus three, अब sin x की जगह माइनस का cos x का डिफरेंशिएशन माइनस sin x। अब आइए सुधार के लिखना है, लिख लो, two cos x minus three sine x <clears throat> किसके बराबर, dy upon d x के। That's the equation two. हमें डबल डिफरेंशिएशन तक नहीं रुकना है, तो डबल डिफरेंशिएशन तक सॉल्व करना है। तो फिर से अवकलन करने पर क्या हो जाएगा, dy upon d x का d upon D x करने पर कितना, two cos x minus three sine x, इसका d upon D x, तो क्या हो जाने वाला है। तो मैं तो चाहता हूं कि एक काम और करो, बीच में अगर स्टेप्स अगर आपको लिखना की जरूरत पड़े तो आप कैसे लिख दोगे, मैं आपको बता दे रहा हूं। सुनो, ये वाले स्टेप को यहां पे आप लिखना चाह रहे हैं ना कि दोनों तरफ अवकलन करने पर, ऐसा लिख दिया करो, दोनों तरफ दोनों तरफ अवकलन करने पर क्या हो जाएगा, तो दोनों तरफ डिफरेंशिएशन हो जाएगा। ऐसा अगर आप चाहो तो यहां पे भी लिख सकते हो, दोनों दोनों तरफ अवकलन लेने पर, आप यहां भी लिख सकते हैं अवकलन लेने पर। लेकिन अब चूंकि बारहवीं कक्षा में आ गए हैं तो ऑब्वियसली विद्यार्थियों इतना तो पता होता ही है, फिर भी अगर आप लिख दें तो बहुत अच्छा होगा। हाँ, बोर्ड के एग्जाम्स में इनकी काफी अहमियत है तो प्लीज लिख दें। अब आइए, ये कितना हो जाएगा, d square y upon d x square, मतलब डबल डिफरेंशिएशन। अब देखो टू कॉस एक्स, तो दो बाहर कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स, अब आगे माइनस का थ्री बाहर साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स, दोनों में निगेटिव है, दोनों में से निगेटिव बाहर ले लीजिए। अब आइए, तो डी स्क्वायर बाई अपॉन कितना बेटा, d x square equal to कितना, दोनों में से निगेटिव बाहर ले लो तो two times of sine x plus कितना, three times of cos x. यहीं पे यहीं पे रुकना है आपको, यही वो पॉइंट है जहां पे आपको रुकना है। अब आइए मेरे प्यारे बच्चे, इस सवाल को देखो, टू साइन एक्स प्लस का थ्री कॉस एक्स किसके बराबर है, बाई के बराबर। अब यहां देखो टू साइन एक्स प्लस का थ्री कॉस एक्स, समझ गए किसके बराबर, बाई के बराबर। तो ध्यान दीजिए, इसको लिख दीजिएगा समीकरण एक से, और इसको आप दो चाहे लिख दे, दो और तीन लिख सकते हैं। तो ये समीकरण तीन आप लिख दीजिएगा by one and two, by one and two नहीं, ये तो थ्री है, बाई वन एंड थ्री। तो डी स्क्वायर बाई अपॉन कितना, डी एक्स स्क्वायर किसके बराबर, माइनस ऑफ, और इस पूरे की जगह बाई, अब माइनस वाई को उठा के इधर ले आओ, हो जाएगा कितना, प्लस वाई। तो डी स्क्वायर बाई अपॉन कितना, डी एक्स स्क्वायर, अब यहां प्लस का बाई बराबर शून्य। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आपने इस सवाल को देखा कि आपको क्या प्रूफ करना था, डबल डिफरेंशिएशन प्लस बाई बराबर शून्य।
अब देखो सवाल नॉर्मली हमने शुरू किया, सवाल लिया, डिफरेंशिएशन किया। अब डिफरेंशिएशन के बाद हमने डबल डिफरेंशिएशन किया, क्यों? क्योंकि इसकी मैक्सिमम कितनी पावर थी, डबल डिफरेंशिएशन। अब डबल डिफरेंशिएशन मतलब दो ऑर्डर, दो ऑर्डर का हमने डिफरेंशिएशन करना ही है, तो चिंता क्यों करना, यहां तक करना। अब जो आपको समस्या आती है वो सिर्फ लास्ट वाले टर्म्स में आएगी। अब यहां पे थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन एकदम फास्ट रखना है, एकदम निगाह एकदम चील सी रखनी है। देखो कि two sine x plus three cos x किसके जैसा, तो इसके जैसा, या इस टर्म्स को उसके जैसा बनाने की कोशिश करो। जैसे मुझे समझ में आ गया था इन दोनों में से निगेटिव बाहर लेंगे ना तो इसके जैसा बन जाएगा। तो वैसे भी निगेटिव हम तो ले ही सकते हैं कॉमन, या कोई भी टर्म्स है उसको छोटा करना है तो कॉमन लिया तो अपने आप सवाल बनता है। वाई पुट करा, माइनस वाई उठा के इधर लिया, लो भाई साहब प्लस वाई बराबर शून्य, उत्तर आ गया। अब अगर आपने ये ध्यान से पढ़ा होगा तब हम चलेंगे अगले सवाल की तरफ। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों अगला स्क्रीन क्या कह रहा है, अगला स्क्रीन कह रहा सर y बराबर एक और सवाल है, e की power x into cos x, कितना है, e की power x into cos x। मैंने बोला ठीक है ऐसा कर लेते हैं, चेक करते हैं क्या है। आइए, अच्छा सवाल में देखो डबल डिफरेंशिएशन में x plus pi by two कर दिया, क्या कर दिया है, x plus pi by two. तो चिंता की बात नहीं है, थोड़ी सी ट्रिग्नोमेट्री भी ऐड हो गई। आइए सबसे पहले डबल डिफरेंशिएशन तक तो लेके आओ, सबसे पहले डबल डिफरेंशिएशन, तो डबल डिफरेंशिएशन तक आने तो दो पहले, है कि नहीं। आओ जल्दी शुरू करते हैं। तो चूंकि कितना y बराबर e की पावर x cos x, ये इक्वेशन वन। अब दोनों तरफ अवकलन करने पर लीजिए, दोनों तरफ अवकलन करने पर क्या होगा, है ना, ध्यान दीजिएगा। तो y बराबर e की पावर x, ये जो cos x है ना, आइए इधर भी d upon D x, यानी कि y का डिफरेंशिएशन इधर भी बेटा जी d upon D x, मतलब e की पावर x को छोड़ देंगे तब हो जाएगा डिफरेंशिएशन कितना cos x का, प्लस इस cos x को छोड़ देंगे तब डिफरेंशिएशन कितना e की पावर x का। आइए e की पावर x cos x का differentiation minus sin x, plus इस cos x को छोड़ देंगे तो e की पावर x का डिफरेंशिएशन e की पावर x। आइए किसके बराबर, dy upon D x के बराबर, किसके बराबर, dy upon D x के बराबर, किसके बराबर, dy upon D x के बराबर। तो अब क्या देखिए माइनस का e की पावर x sin x, अब आगे इधर प्लस का e की power x into cos x। अगर आप चाहें तो e की पावर x यहीं से कॉमन भी ले सकते थे, है ना, e की पावर x यहीं से कॉमन ले सकते थे। चलो अगले स्टेप में कॉमन ले लेंगे।
तो dy upon d x equal to कितना, e की पावर x अगर हम कॉमन ले लें, बिल्कुल कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा, यहां से प्लस का cos x हो जाएगा और यहां से माइनस का sin x। तो देखो cos x minus sin x, समझ गए। अब आगे ये लाइन खींच दिया मैंने। अब हमें चाहिए dy by D x का एक बार और डिफरेंशिएशन, क्यों, सवाल ने बोला है डबल डिफरेंशिएशन चाहिए। मैंने कोई बात नहीं अभी करके दे रहे हैं, ये लो ध्यान दीजिएगा। पुनः अवकलन करने पर, पुनः मतलब फिर से अवकलन करने पर, क्या कोई बात नहीं, क्या मिलेगा, तो पहले सवाल लिख लीजिए कि सर ये रहा dy by D x, ये dx का फिर से अवकलन करने पर तो क्या हो जाएगा, इसका फिर से डिफरेंशिएशन, और आगे ये जो सवाल है e की power x into cos x minus sin x, इसका फिर से डिफरेंशिएशन। अब आइए, ये हो गया first function into second function का फिर से सवाल, ये देखिए फर्स्ट फंक्शन और ये वाला पूरा सेकंड फंक्शन। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, अब थोड़ी जगह तो चाहिए होगी, तो अब हम अगली स्लाइड खुद ही ले लेते हैं। आइए, तो ये जो डबल डिफरेंशिएशन है, कितना बेटा, डबल डिफरेंशिएशन हो जाएगा, तो यहां हो जाएगा कितना, double differentiation, d square y upon d x square equal to कितना, डिफरेंशिएशन ऑफ कितना था, e की पावर x bracket में, ब्रैकेट में चेक कर लीजिएगा एक बार, cos x minus sin x की sin x minus cos x, एक बार चेक कर लीजिएगा, है ना, ओके। तो ये था e की power x cos x minus sin x, e की power x cos x minus sin x। तो बिल्कुल सही सवाल हमने उतारा है, कॉपी पेस्ट किया है ना। अब ध्यान दीजिएगा, आइए यहां पे ये जो डबल डिफरेंशिएशन है d square y upon d x square equal to किसके, e की पावर x को छोड़ देंगे, इसका डिफरेंशिएशन, तो देखो cos x का डिफरेंशिएशन माइनस साइन x, अब माइनस साइन x का डिफरेंशिएशन तो माइनस तो ऐसे रहेगा, sin x का सिंपल cos x plus, अब ये cos x minus sin x ऐसे ही छूट जाएगा, cos x minus sin x ऐसे ही छूट जाएगा। अब देखो डिफरेंशिएशन कितना, e की पावर x का, तो e की पावर x का डिफरेंशिएशन e की पावर x। अब ध्यान दीजिए दोनों में से क्या कॉमन, तो e की पावर x common, जल्दी से ले लो बेटा, तो माइनस का sin x okay, minus का cos x ये भी ओके, अब ये प्लस का cos x ये भी ओके, अब माइनस का sin x ये भी okay, minus sin x minus sin x क्या हो जाएगा, माइनस का टू साइन x।
अब अब माइनस का cos x plus का cos x cut जाएगा, तो हटाओ, खत्म बात। अब कितना e की पावर x किसके बराबर, d square by upon d x square, फिर लिख दो d square by upon d x square. अब d square by upon d x square, देखो इस सवाल का सीधा मतलब आप समझ गए कि माइनस का टू ई की पावर x और ये साइन x होगा, यहीं पे आंसर खत्म हो जाता। लेकिन हमें ध्यान देना प्रूफ क्या करना है, तो देखो प्रूफ क्या करना था हमें, प्रूफ जब करना था तो एंगल में साइन x यहां नहीं पूछा, यहां पे पूछा है cos x plus pi by two, कितना cos x plus pi by two. तो क्या हमारा सही उत्तर आया? नहीं। तो उन्होंने जो लास्ट के उत्तर में छेड़छाड़ करी है आपका पूरा निन्यानवे परसेंट सही है और डिफरेंशिएशन तो हंड्रेड परसेंट सही है, लेकिन उत्तर जो प्रूव करना है, जो आंसर आपको लाना है, उसमें थोड़ा सा मिस्टेक है। अब सुनिए, आइए ग्यारहवीं क्लास की ट्रिग्नोमेट्री पे आइए। तो साइन नाइंटी प्लस थीटा, मैं कॉस नाइंटी प्लस थीटा का फॉर्मूला बताता हूं। कॉस नाइंटी प्लस थीटा यानी कि कॉस नाइंटी पे क्या होता है बेटा, तो चेंज हो जाता है, तो इसका उत्तर होता है ओके चेंज, तो कॉस थीटा में चेंज होगा पहला। लेकिन कॉस नाइंटी प्लस थीटा ये कौन सा क्वाड्रेंट हो जाएगा, तो नब्बे से ज्यादा ये हो जाएगा सेकंड क्वाड्रेंट। और सेकंड क्वाड्रेंट में सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, तो ऑल, अब ये नाइंटी प्लस थीटा यानी pi by two plus theta का एरिया, तो ऑल, और यहां पे कितना साइन का एरिया, यहां पे कितना ऑल साइन आजा सनम तेरी कसम, यानी कितना टेन और कॉट का एरिया, कॉस का एरिया। खुश? तो ये सवाल कॉस का है, अगर साइन का होता तो उत्तर पॉजिटिव आता, लेकिन अभी सवाल है विद्यार्थियों किस चीज का, तो कॉस नाइंटी प्लस थीटा, पहले तो कॉस थीटा नहीं, पहले तो चेंज होगा तो साइन थीटा, हाँ ओके, पहले तो कॉस नाइंटी प्लस थीटा पे चेंज होगा तो साइन थीटा। लेकिन अब चूंकि ये सवाल कॉस का है लेकिन एरिया कितना साइन का है, तो आंसर निगेटिव, तो cos pi by two plus theta किसके बराबर, माइनस साइन थीटा के बराबर। तो सुनिएगा ध्यान से, यहां पे आपका दो बढ़िया सा एकदम मासूम सा सवाल है। देखो माइनस है और साइन थीटा है, अगर इस माइनस साइन थीटा को हटा दूं तो मुझे cos pi by two plus theta लिखने का अधिकार मिल जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा, इस पूरे सवाल में आपको कुछ करना नहीं है, माइनस का साइन थीटा हटाना है और कॉस कितना है एक्स है, तो कितना हो जाएगा pi by two plus x या x plus pi by two ऐसा। अब आगे टू ई की पावर एक्स, अब ध्यान दो क्या यही सवाल लाना था, अब चेक करो तो डबल डिफरेंशिएशन बराबर टू टाइम्स ऑफ ई की power x cos pi by two plus का एक्स। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों टू ई की पावर एक्स, चेक करो, टू ई की power x cos pi by two plus x, तो देखो कितना cos pi by two plus x, बिल्कुल सही जवाब। तो जल्दी से इस सवाल को आप नोट कर लो, जल्दी से इस सवाल को नोट कर लो। अब विद्यार्थियों <coughs> बहुत मेहनत करी है आपने और आज बहुत अच्छे अच्छे आपने सवाल भी लगाए, ये नोट कर लिया, मेन स्क्रीन पे आ जाते हैं, है ना। तो प्यारे बच्चों आज आपने सच में बहुत अच्छी मेहनत करी है। इस टाइप के आप सारे सवाल कंटिन्यू सॉल्व करते रहिएगा, पेन कॉपी का आज जरा ज्यादा उपयोग करिएगा, चिंता की बात नहीं है। इसी का हम एक पार्ट और लेके आएंगे, उसमें हम कुछ क्वेश्चंस और करके बताएंगे जो एग्जाम के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट होंगे। ये सारे सवाल भी एग्जाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट थे, लेकिन इस टाइप के सवाल एग्जाम्स में और भी पूछे जाते हैं, तो हम उन सवालों का भी एक बार क्या तो सॉल्यूशन करके देखेंगे। तो अगली बार भी पेन कॉपी लेके एकदम तैयार रहिएगा, एग्जाम से मार्क्स लेके आना है। तो विद्यार्थियों एक बात और लास्ट में जैसे हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि magnet brains हमेशा हाई क्वालिटी एजुकेशन के लिए जाना जाता है और हम आपके C B S E Hindi medium, English medium दोनों में लाते हैं। साथ ही साथ हम आपके लिए M P board, Bihar board, U P board और सारे स्टेट बोर्ड्स के लिए भी ध्यान रखते हैं। तो विद्यार्थियों इसके साथ ही साथ हम आपको spoken English, C U E T, N T S E और ओलंपियाड की भी तैयारी कराते हैं। तो मेरे प्यारे प्यारे विद्यार्थियों अपने दोस्तों को जरूर ये वीडियो शेयर करें, हम बहुत मेहनत से आपके लिए वीडियो बना के लाते हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब करें, शेयर करें और हमें सपोर्ट करें। तो आज की क्लास में इतना ही था, अगली क्लास में हम आपसे फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।